Hello everyone and welcome to OnNet Jharkhand YouTube channel. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जिला स्वास्थ्य समिति पश्चिमी सिंहभूम Chaibasa की तरफ से एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी की गई है Recruitment 2021 को लेकर। इसमें Call Centre Operator के लिए वैकेंसी आई हुई है, जिसके लिए ऑफलाइन आवेदन की जानी है। लास्ट डेट इसमें दी गई है 12 जनवरी 2021। तो दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से आपको झारखंड गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन तथा झारखंड की जो भी लेटेस्ट अपडेट होती है आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश की जाती है। अगर आप चैनल को Subscribe नहीं किए तो सबसे पहले चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए। इसके साथ ही bell icon को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आपको हमारा लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिल सके। एक बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है, तो इसे आप मिस ना करें। तो चलिए हम लोग विज्ञापन की तरफ चलते हैं। जिला स्वास्थ्य समिति पश्चिमी सिंहभूम Chaibasa की तरफ से यह विज्ञापन जारी की गई है। आवेदन की अंतिम तिथि है 12 जनवरी 2021। और जैसा कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत संविदा के आधार पर नियुक्ति हेतु विज्ञापन जारी की गई है। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत ममता वाहन कॉल सेंटर हेतु संविदा के आधार पर Call Centre Operator के पद नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं कि पद का नाम क्या है और इसमें कुल कितनी पदों की रिक्ति यहाँ पे दी गई है। तो पद का नाम यहाँ पे दिया गया है call centre operator. General category के लिए दो वैकेंसी दी गई है और अनुसूचित जनजाति के लिए दो वैकेंसी है। अनुसूचित जाति के लिए कोई भी वैकेंसी यहाँ पे नहीं है। कुल वैकेंसी यहाँ पे चार बताई गई है। तो चलिए आगे हम लोग देखते हैं प्रतिमाह मानदेय कितना होने वाला है और इसमें योग्यता क्या ली गई है। तो Call Centre Operator के लिए टेन प्लस टू या इंटरमीडिएट विद डीसीए के साथ इसमें पास होना चाहिए। Preferable local language speaking and knowledge of area, यानी कि जो भी लोकल लैंग्वेज होगी उसकी जानकारी आपको होनी चाहिए। इसमें जो प्रतिमाह मानदेय होगा ग्यारह हज़ार चार सौ इकसठ रुपये होगी। चलिए आगे हम लोग देखते हैं कि इसकी उम्र सीमा क्या रखी गई। इस जॉब के लिए अलग-अलग कैटेगरी के लिए अलग-अलग उम्र सीमा निर्धारित की गई है। मिनिमम एज जो है 21 वर्ष है और मैक्सिमम एज यहाँ पे दी गई है 35 वर्ष जनरल के लिए, ओबीसी के लिए 37 ईयर्स, फीमेल अनरिजर्व के लिए 38 साल और एसटी एससी के लिए 40 साल यहाँ पे निर्धारित की गई है। ये मैक्सिमम एज है। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं चयन की शर्तें। सिलेक्शन के लिए क्या-क्या क्राइटेरिया यहाँ पे दी गई है। संविदा के आधार पर कर्मचारियों का कोई नियोजन नहीं होगा, बल्कि स्वीकृत मानदेय के विरुद्ध उन्हें कार्य करने हेतु अनुबंधित किया जाएगा। यानी ये परमानेंट जॉब नहीं दी गई है, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे यह जॉब निकाली गई है। ठीक है, आगे देखते हैं। उपरोक्त पद पर नियुक्ति हेतु जिला स्तरीय आरक्षण रोस्टर अनुमान्य होगा। संविदा एक वर्ष के लिए अनुमान्य होगी, यानी एक वर्ष के लिए कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे यह वैकेंसी निकाली गई है और इसे एक साल में एनुअल परफॉर्मेंस अप्रेसियल के आधार पर संविदा अवधि बढ़ाई जा सकती है। यानी कि आपकी जो परफॉर्मेंस होगी उसके आधार पर आपकी जो जॉब टाइम पीरियड है उसको एक्सटेंड भी किया जा सकता है। संविदा के आधार पर अनुबंधित व्यक्तियों को एक माह की नोटिस अथवा एक माह का मानदेय देकर अनुबंध समाप्त किया जा सकता है।
जो अभ्यर्थी शैक्षणिक योग्यता के लिए सीजीपीए स्कोर बोर्ड प्रस्तुत कर रहे हैं, वे मार्कशीट के साथ साथ सीजीपीए रूपांतरण चार्ट भी प्रस्तुत करेंगे। जिसका भी रिजल्ट सीजीपीए में होगा उसे सीजीपीए रूपांतरण चार्ट भी प्रस्तुत करना अनिवार्य है। विज्ञापित अर्हता योग्यता के अनुरूप समिति द्वारा शॉर्टलिस्टेड अभ्यर्थियों को आगे की चयन प्रक्रिया में सम्मिलित किया जाएगा। नियुक्ति प्रक्रिया में समिति का निर्णय अंतिम होगा। समिति द्वारा आवश्यकता अनुसार विज्ञापन के शर्तों में संशोधन किया जा सकता है। नियुक्ति के संबंध में किसी प्रकार का व्यक्तिगत पत्राचार संपर्क मान्य नहीं होगा। तो ये सारी शर्तें यहाँ पे दी गई हैं। इसके अलावा चयन की प्रक्रिया यहाँ पे बताई गई है कि किस बेसिस पे जो है चयन किया जाएगा। तो चयन की प्रक्रिया निम्नानुसार निर्धारित की जाती है। यहाँ पे दी गई है कि चयन जो है लिखित परीक्षा के आधार पर होगी, स्किल टेस्ट होगा और उसके प्राप्तांक के आधार पर ही अथवा जिला चयन समिति के नियमानुसार किया जाएगा। नेक्स्ट है, सभी उम्मीदवार निबंधित डाक या स्पीड पोस्ट के द्वारा ही आवेदन पत्र भेजना सुनिश्चित करेंगे, यानी ऑफलाइन आवेदन आपको करना होगा। उक्त नियुक्ति में कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग झारखंड सरकार के संकल्प संख्या चौदह, स्थानीय नीति चौदह एक दो हज़ार पंद्रह फाइव नाइन थ्री एट दिनांक चौदह जुलाई दो हज़ार सोलह से लागू स्थानीय नीति का पूर्णतः अनुपालन किया जाएगा एवं संकल्प में उल्लेखित तेरह जिलों के मात्र स्थानीय निवासी ही इस अधिसूचना के जारी होने के तिथि से दस वर्षों की कालावधि के लिए संबंधित जिलों के विभिन्न विभागों में जिला संपर्क के तृतीय श्रेणी एवं चतुर्थ श्रेणी के पदों में उद्भूत रिक्तियों पर भर्ती हेतु पात्र होंगे। तो ये सारी चयन की प्रोसीजर यहाँ पे दी गई है और अंतिम रूप से तैयार की गई मेधा सूची सिविल सर्जन उपायुक्त के कार्यालय पर एक सप्ताह के लिए प्रकाशित की जाएगी। सूचना पट पर मेधा सूची के प्रकाशन होने की सूचना समाचार पत्र के माध्यम से दी जाएगी। यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि आवेदन की प्रक्रिया क्या होने वाली है। उम्मीदवारों से निम्नलिखित विहित पत्र में आवश्यक अंक पत्रों एवं प्रमाण पत्रों की अभिप्रमाणित प्रति आरक्षण के दावा हेतु सक्षम पदाधिकारी द्वारा निर्गत आवासीय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, जन्म तिथि से संबंधित मैट्रिकुलेशन प्रमाण पत्र तथा आवेदन पत्र के साथ स्व अभिप्रमाणित दो पासपोर्ट साइज संलग्न करते हुए 12 जनवरी 2021 तक निम्नांकित विहित प्रपत्र में आवेदन जमा कराया जा सकता है। दिनांक 12 जनवरी 2021 के बाद प्राप्त आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा, यानी लास्ट डेट जो दी गई है 12 जनवरी 2021 तक दी गई है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है, आप इसे एक बार जरूर से पढ़ लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, किसी अन्य कार्यालय में आवेदन जमा करने पर उनका आवेदन स्वतः निरस्त कर दिया जाएगा। सभी तरह के पूर्ण आवेदन को बंद लिफाफे में निबंधित डाक स्पीड पोस्ट से असैनिक शल्य चिकित्सक सह चिकित्सा पदाधिकारी के कार्यालय पश्चिमी सिंहभूम में जमा कराया जा सकता है। लिफाफे के ऊपर स्पष्ट रूप से निम्न सूचनाएं उपलब्ध कराएं। लिफाफे के ऊपर विज्ञापन संख्या और पद का नाम मेंशन करना जरूरी है। तो विज्ञापन संख्या यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं, आपको विज्ञापन संख्या में पाँच स्लैश दो हज़ार बीस ये आपको अंकित करना जरूरी है और इसके अलावा पद का नाम भी अंकित करना जरूरी है जो कि यहाँ पे मेंशन की गई है। ये थी जिला स्वास्थ्य समिति पश्चिमी सिंहभूम चाईबासा की तरफ से जारी विज्ञापन। उम्मीद करता हूँ आपको यह वैकेंसी समझ में आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगर आपको कोई डाउट हो इस वैकेंसी से रिलेटेड, इस रिक्रूटमेंट से रिलेटेड, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए thank you so much, have a nice day.